नमस्कार, आप देख रहे हैं the Bihar top, मैं हूं आदेशपुरी। bpsc 70वीं सिविल सेवा का नोटिफिकेशन आयोग के द्वारा जारी कर दिया गया। 28 सितंबर से लेकर 18 अक्टूबर तक फॉर्म फिलअप करने का समय दिया गया है। बहुत बड़ी बहाली है, bpsc के इतिहास में इतने बड़े सिविल सेवा पदों के लिए बहाली नहीं निकाली गई थी। और आपको बता दें, बहाली निकलने से पहले से ही बहुत सारे छात्र हमारे पास मैसेज करते थे, फ़ोन करते थे, कमेंट करते थे और गांधी मूर्ति के सामने उन्होंने प्रदर्शन भी किया। उनका मांग था उम्र सीमा बढ़ाई जाए। उसके लिए अनेकों तर्क दिए गए, कोरोना महामारी का हवाला दिया गया, बहुत सारे हवाला दिए गए, बिहार के ग्रामीण पृष्ठभूमि और पिछड़ापन को लेकर भी हवाला दिया गया। तो बता दें आपको हम कि छात्रों की मांग जो है वो नाजायज़ नहीं है, जायज़ है। इतनी बड़ी बहाली है और इससे पहले देखें तो 68वीं 69वीं बहाली जो है वो ज़्यादा पदों के लिए नहीं थी। और यही कारण है कि जो छात्र उम्र सीमा पार कर चुके हैं, इंटरव्यू तक दे चुके हैं, मेंस तक दे चुके हैं, उन्हें इस परीक्षा का मोह नहीं छूट रहा है। और इसके साथ साथ बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो कि पुलिस सेवा के लिए हाइट में छूट चाहते हैं। खासकर महिला कैंडिडेट्स जो हैं वो, उनका भी अपना तर्क है कि आईपीएस के लिए जितना हाइट होना चाहिए उससे ज़्यादा डीएसपी के लिए हाइट है। अन्य राज्यों में महिलाओं को हाइट में छूट दिया गया है, पुरुषों को भी कहीं कहीं पर अलग अलग तरह से छूट दिया गया है। इसके अलावा बता दें, बहुत सारे छात्र जो है वेटिंग लिस्ट और सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर ही अभी से बातें कर रहे हैं कि bpsc को ये प्रावधान करना चाहिए कि वो वेटिंग लिस्ट जारी करेंगे, सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी करेंगे। तो आपको बता दें हम कि जितने भी ये मांग हैं, चाहे आयु में बढ़ोतरी करना, हाइट में वृद्धि करना या फिर सप्लीमेंट्री रिजल्ट देना या वेटिंग लिस्ट जारी करना, ये सारे bpsc के अधिकार क्षेत्र में नहीं आते हैं। आपको बता दें हम कि इन मुद्दों पर हमने पूर्व के अध्यक्ष अतुल प्रसाद जी से भी काफ़ी बातचीत किया था। उनका भी यही कहना था कि देखिए, हम लोग जो हैं वो परीक्षा लेने की अथॉरिटी है, जो भी योग्यता पात्रता जो है वो विभाग तय करता है, सरकार तय करता है। अगर सरकार हमें कहेगी कि हमें सारे डीएसपी 6 फुट के चाहिए तो हम उसी की तरह का जो है वो नोटिफिकेशन जारी करेंगे। अगर सरकार कहेगी कि सारे डीएसपी 5 फुट के चाहिए तो उसी के लिए हम करेंगे। सरकार अगर कहेगी हमें 45 वर्ष मैक्सिमम आयु वाले चाहिए, वही हम करेंगे। 30 वर्ष मैक्सिमम आयु होगा वही हम करेंगे। यानी कहने का मतलब है कि bpsc के हाथ जो हैं बंधे हुए हैं। और आपको बता दें कि नए चेयरमैन साहब हैं, उनसे भी हमने ये प्रश्न किया तो उनका भी यही जवाब था। उनका भी यही जवाब था कि देखिए, परीक्षा जो है, परीक्षा में क्या क्या कुछ चेंज होंगे वो हम कर सकते हैं, जैसे कि सिविल सेवा 3 फेज में है तो 3 फेज में हमको लेना ही है। हाँ, हम ये कुछ कर सकते हैं कि प्रश्नों की संख्या बढ़ा सकते हैं, प्रश्नों की संख्या घटा सकते हैं, छात्रों को समय ज़्यादा दे सकते हैं, समय कम कर सकते हैं, ये सब हमारे अधिकार क्षेत्र में है। लेकिन जो योग्यता और पात्रता जो फिक्स किया गया है, जो उम्र सीमा फिक्स किया गया है, या फिर से जो हाइट का जो प्रॉब्लम है उसको फिक्स किया गया है, या फिर सप्लीमेंट्री रिजल्ट देना हो या फिर वेटिंग लिस्ट जारी करना हो, ये सारे सरकार के हाथ में है। अगर सरकार हमें ऐसा करने को कहेगी तो हम करेंगे। आपको बता दें कि bpsc के कई अधिकारियों ने भी जब हमसे उनसे बात हुई थी हमारी, तो उनका कहना है देखिए अब सप्लीमेंट्री रिजल्ट ही था, हम लोग देने वाले थे TRE 2 के समय में, लेकिन शिक्षा विभाग ने मना कर दिया। हमने उन्हें पत्र भी लिखा कि आप हमें जारी करने दें, लेकिन बावजूद इसके परमिशन नहीं मिला। ऐसे में हमारे हाथ बंधे हुए हैं। जो विभाग और सरकार के द्वारा जो भेजा जाता है शर्तों के साथ, उन शर्तों में किसी तरह का परिवर्तन हमारे द्वारा नहीं किया जा सकता है। हमारे द्वारा हाँ ये है कि परीक्षा में हम कैसे प्रश्न रखेंगे, कितने समय सीमा होगा, ये सब को हम परिवर्तन कर सकते हैं। इन सबों पर हमारा एक अधिकार है रिजल्ट को लेकर। लेकिन जो भी रिजर्वेशन है, योग्यता है, पात्रता है, उसमें हमारे हाथ बंधे हुए हैं। और छात्रों को सरकार से इसकी गुहार लगानी चाहिए कि सरकार जो है इस दिशा में प्रयास करे। सरकार हमें ऑर्डर देगी, हम तुरंत से लागू कर देंगे, क्योंकि हमारा काम सिर्फ भर्ती करना है। जो सरकार हमें शर्तों के साथ देती है अधियाचना, उन शर्तों के साथ हमें वैसे कैंडिडेट को चुन के सरकार के हवाले कर देना है। यही हमारा काम है। हम जो हैं इन सब चीज़ों में हमारे अधिकार हैं ही नहीं, हमारे हाथ बंधे हुए हैं। इसलिए आप इन सब बातों का जिक्र हमारे पास न करें। ऐसा हमें जवाब bpsc के द्वारा दिया गया और बताया गया कि ये सारे विषय वस्तु जो हैं वो सरकार के हैं और वही इसमें फेरबदल कर सकते हैं। और आप लोग अगर चाहिए तो सरकार से कहें, सरकार से बात करें। तो बता दें आपको हम कि नोटिफिकेशन जारी हो गया है और ऐसे छात्र जो हैं काफ़ी मायूस हैं, खासकर उम्र सीमा वाले। कई कैंडिडेट के फ़ोन आ रहे हैं और काफ़ी हताश निराश लग रहे हैं। हताशा निराशा जो है उनका जायज़ है, क्योंकि एक लंबे समय तक वो सिविल सेवा के लिए तैयारी किए हैं, सपने देखे हैं और इतनी बड़ी संख्या में बहाली आ रही है और वो फॉर्म नहीं डाल पा रहे हैं। ये काफ़ी निराशाजनक है। लेकिन आपको बता दें कि जो अधिकतम उम्र है वो लगभग कई वर्षों से तय है कि जनरल के लिए 37 साल अधिकतम उम्र है। तो ऐसे में दो ही उपाय हैं, या तो अपने आप को समझा लें आप, या फिर सरकार को समझाएं कि वो आपको अतिरिक्त मौका और दे ताकि आप अपने सपनों को पूरा कर सकें।
तो बता दें आपको हम कि बहुत सारे छात्र फ़ोन मैसेज करते हैं, उनकी बातों में काफ़ी दम भी होता है, लेकिन BPSC जो है इन मांगों को पूरा करने के लिए सक्षम नहीं है। उनके अधिकार क्षेत्र से बाहर की ये बातें हैं। यही हमें जवाब BPSC से मिला है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।